Hey everyone, welcome to the lecture eight of the React tutorial. तो पिछली वीडियो में हमने react props के बारे में पढ़ लिया था, उसके फंक्शंस के बारे में पढ़ लिया था, react props होते क्या है इसके बारे में पढ़ लिया था। अब इस वीडियो में हम उसको थोड़ा और प्रैक्टिस करेंगे, उसके कॉन्सेप्ट को थोड़ा और स्ट्रेंथन करेंगे। तो उसको हम कैसे करेंगे, हम जैसे हमने पिछले वीडियो में हमने इतना यहाँ तक कर लिया था, हमने गैलरी बनाई थी, दो फोटो डाले थे, ये कुछ इस टाइप का हमारा वेबसाइट दिख रहा था, ठीक है, कुछ इस टाइप का दिख रहा था हमारा वेबसाइट। और हमें क्या करना है, इसको हमें कार्ड बनाना है। क्या होगा, ये इस टाइप का हमें बनाना है आज props का यूज़ करके। ये हमने एक माई गैलरी नाम का मैंने एक बना दिया, फिर इसके कार्ड्स बना दिए डॉग्स नाम का मैंने लगा दिया, click by camera used, okay. यहाँ पर फिर मैंने ये किया, रैंडम इमेज यूज़ किया। तो इस टाइप का हमें कार्ड बनाना है, ओके। तो हम कैसे करेंगे उसको हम आके देखते हैं यहाँ पे। जैसे कि हमने किया, सबसे पहले ना हम इसको इंडेक्स डॉट जे एस से सारी चीज़ों को हटाते हैं और हम ऐप डॉट जे एस में लाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, पहले इंपोर्ट कर लेता हूँ ऐप फ्रॉम ऐप से, ओके। अब ये तो काम में है नहीं, यहाँ ये देखिए पूरा खाली है। यहाँ, यहाँ पे मैं आर एफ सी जो बॉयलर प्लेट है वो लगाऊंगा, जो हमने पिछले या पिछले पिछले वीडियो में पढ़ लिया था। एंटर करेंगे, ये आ गया, ओके, बहुत सही, बहुत सही। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से इसको यहाँ से कट करते हैं, कंट्रोल एक्स, यहाँ पर आके पेस्ट करते हैं, थोड़ा और स्पेस है ताकि साफ दिखे। मैं थोड़ा सा कोड को जूम कर लेता हूँ ताकि थोड़ा अच्छे से दिखे कोड। वन सेकंड, थोड़ा और छोटा कर लूँ, बहुत ज़्यादा जूम हो गया। ये, ये सही लग रहा है मुझको। अब यहाँ पर आता हूँ मैं, अब इसको भी यहाँ से कट करते हैं, ये पूरे डिव को मैं यहाँ से करता हूँ कट और ऐप डॉट जे एस में इसके अंदर मैं करता हूँ पेस्ट। अच्छा, ये दो एक्स्ट्रा डिव आ गए, इसको हटाते हैं पहले, ये, ये हट गया, ओके, बहुत सही। अब क्या करेंगे, तो अब यहाँ पर इंडेक्स डॉट जे एस में हम यहाँ पर अपने ऐप को करेंगे रेंडर, कंट्रोल एस, यहाँ पर आके कंट्रोल एस। अब यहाँ पर आते हैं, ये देखिए अभी हमारा शो हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम ये गैलरी एक हटा दे, इसको हटा देते हैं। पहले एक के लिए कार्ड बनाते हैं, फिर props का यूज़ करके सबके लिए कर देंगे हम। तो इसको हम ऐसे रखते हैं, बहुत सही। इसको हम यहाँ पर एक स्टाइल्स जो हमारा सी एस एस हम यूज़ करेंगे उसके लिए हम यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं अपना सी एस एस। जैसे मैंने यहाँ स्टाइल्स डॉट सी एस एस नाम का एक फोल्डर मैंने बनाया हुआ है, अगर आपने फाइल बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं बनाया है तो आप बना लो स्टाइल्स डॉट सी एस एस से। सीधे यहाँ पे क्लिक करो और ये लिख दो dot slash styles dot C S S. बहुत सही, बहुत सही।
ओके, अब हम इसमें आते हैं अपने इसमें। अब पहले हम बॉडी को कुछ वो दे देते हैं, थोड़े हम बॉडी को सी एस एस दे देते हैं ताकि सब कुछ बीच में आ जाए, सब कुछ अच्छा हो जाए। तो उसको हम सी एस एस देते हैं, ये दे दिया मैंने। मैंने क्या दिया, मैंने मार मैंने मार्जिन टॉप जीरो कर दिया और लेफ्ट राइट ऑटो कर दिया। ओके, मैंने पैडिंग दे दिया ट्वेंटी फाइव पिक्सल का, मैक्स विड्थ दे दिया इतना, मिन विड्थ दे दिया इतना। मैं डायरेक्टली मैं ये इसको मैं लिख नहीं रहा हूँ, ये चीज़ बता नहीं रहा हूँ क्योंकि ये react का ट्यूटोरियल है, ये सी एस एस का है नहीं। इस वजह से आपको सी एस एस तो आनी ही चाहिए, अगर नहीं आती तो भी कोई बात नहीं। आप अगर केवल आपको react सीखना है, आपको सी एस एस नहीं सीखना है तो भी आप जो मैं लिख रहा हूँ उसको कॉपी कर दो और आप केवल react पे ध्यान दो। ओके, अब देखिए हमारा वेबसाइट कैसे दिख रहा है, हमारा कुछ ऐसा दिख रहा है। ओके, इसको बीच, क्योंकि कैसा क्यों दिख रहा है, ये सी एस एस हमारा अप्लाई क्यों नहीं हुआ, ये मैं चेक करता हूँ एक सेकेंड, क्या गलती हो गई। अच्छा, मैंने यहाँ पे डॉट बॉडी लिखी, डॉट बॉडी तो कुछ है नहीं ना, बॉडी में जैसे करनी है अपने बॉडी को। अब ये देखिए ये बीच में आ गया, सारा चीज़ अप्लाई हो गई। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हम अपने जाएंगे ऐप डॉट जे एस में। पहले यहाँ पर हम कुछ और फंक्शंस हम अप्लाई कर लेते हैं, कुछ और चीज़ें हम ऐड कर देते हैं। जैसे यहाँ पर है क्लिक बाई कैमरा यूज्ड, तो इसको भी हम कर देते हैं क्लिक बाई, लिखते हैं हम क्लिक, क्लिक क्यों लिखते हैं, और यहाँ पर मैं अपना नाम लेता हूँ Yadvendra Shukla, क्योंकि ये सब फोटो मैंने ही खींची है, आप सबको तो पता ही होगा। और कैमरा कौन सा यूज़ किया हूँ, कैमरा लेता हूँ निकॉन का, जो कि मेरे पास नहीं है। कैपिटल में लिख देते हैं भाई, कंट्रोल एस कर दिया मैंने। ओके, अब मैंने कुछ चीज़ें ऐड कर दी इसमें। अब मैं काम करता हूँ, यहाँ पर भी इसको ऐड करना पड़ेगा। अब मैं एक काम करता हूँ, मैं एक और, ये हमारा पेरेंट डिव है, इसके अंदर मैं दो डिव लगाता हूँ, दो डिव। जैसे कि ये देखिए, इसको मैं टॉप पे रखूँगा, ये इतना चीज़ों को मैं टॉप पे रखूँगा, इमेज, ये इमेज और ये, इसको मैं टॉप कैटेगरी में रखूँगा और ये बॉटम में रखूँगा, ताकि मैं दोनों को अलग-अलग स्टाइल कर सकूँ और अच्छा लगे दोनों। तो मैं एक और डिव बनाता हूँ जिसको मैं टॉप की आईडी दूँगा और इसके अंदर मैं इन दोनों को डाल देता हूँ। इसको मैंने डाल दिया। और एक और मैं डिव बनाता हूँ जिसका मैं दूंगा बॉटम, जिसमें मैंने बाकी सब रहेंगे। अब इसमें मैं क्या लिखूँगा, इसमें मैं लिखूँगा पैराग्राफ टैग लगाऊंगा सबसे पहले, फिर उसके बाद लिखूँगा क्लिक, क्लिक बाई, और फिर अपना मैं लिख दूंगा props डॉट क्लिक, जो कि हमने पिछले वीडियो में देख लिया मैंने कैसे किया। एक और पैराग्राफ लगाता हूँ जहाँ लिखता हूँ कैमरा यूज्ड, कौन सा कैमरा मैंने यूज़ किया भाई, निकॉन का किया है।
निकॉन का कैमरा यूज़ किया है। सेव। ओके, अब मैं काम करते हैं, हम सबसे पहले हम टॉप को करेंगे। इसको मान लीजिए मैं इसको भी एक वो दे देता हूँ, आईडी क्लास दे देता हूँ, आईडी बोल रहा हूँ, हेडिंग नाम का, क्योंकि इसको भी थोड़ा हम अच्छा कर दें। ये भाई अकेला ही रह जाएगा, इसको थोड़ा हम अच्छा कर देते हैं। क्या लिखा है, Nikon is not defined, Nikon, अबे यार मैंने क्या कर दिया, props डॉट कैमरा। ओके, अब सही है, यहाँ पर आ जाओ भाई, अब सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, एकदम सही है, कोई दिक्कत नहीं। तो अब हम इस हेडिंग को पहले स्टाइल कर देते हैं। इस हेडिंग को डॉट हेडिंग, अब हम करते हैं इसमें थोड़ी स्टाइलिंग। तो मैंने इसमें ये स्टाइल ऐड कर दिया, <clears throat> ये स्टाइल ऐड कर दिया, टेक्स्ट लाइन को सेंटर कर दिया क्यों ताकि सेंटर में रहे। फॉन्ट साइज को मैंने टू एम कर दिया, कलर को इस टाइप का कुछ बना दिया, और मार्जिन मैंने ट्वेंटी पिक्सल, जीरो और थर्टी पिक्सल का कर दिया। अब ये कैसा दिख रहा है, अब ये कुछ ऐसा अच्छा सा दिख रहा है। अब मैं क्या करते हैं, अब हम टॉप को करते हैं स्टाइल, जो हमने टॉप बनाया हुआ था पहले हम टॉप के पूरे चीज़ों को कर लेंगे, टॉप को, फिर बॉटम पे आएंगे। एक काम करते हैं, टॉप से पहले मैं उस कार्ड को, मैं इसको एक आईडी देता हूँ, उसके ड्यू को एक, इसको मैंने एक, इसके पेरेंट को मैं एक आईडी देता हूँ कार्ड नाम का, ताकि मैंने पहले मैं कार्ड को अपना सही से कर लूँ, ताकि उसके अंदर हम अपना सब कुछ रख सकें बढ़िया से, कुछ दिक्कत ना हो हमें। तो यहाँ पर मैं कार्ड के लिए मैंने सी एस एस लगा दिया, बॉर्डर रेडियस, बॉर्डर रेडियस लिख दिया twenty five pixel, position relative कर दिया, पैडिंग दे दिया, बैकग्राउंड कलर दे दिया, मार्जिन कुछ दे दिया, हाइट दे दिया, बॉक्स शैडो दे दिया ताकि अच्छा लगे, और टेक्स्ट अलाइन लेफ्ट कर दिया मैंने। अब कैसा दिख रहा है ये देखिए, अब कैसे कुछ ऐसा दिख रहा है, ये काफ़ी घटिया दिख रहा है, लेकिन ये हमारे कार्ड तो बन गया ना पीछे। अब इसको हमें बस सेट करना है इसके अंदर के एलिमेंट को। तो अब हम लगाएंगे अपना टॉप। अब हम टॉप को उसको डॉट टॉप, अब इसको हम करते हैं कुछ स्टाइलिंग, अब इसको हम देते हैं कुछ स्टाइलिंग। ये देखिए मैंने कुछ बॉर्डर रेडियस दे दिया, हाइट दे दिया, विड्थ इसका दे दिया, बैकग्राउंड कलर ये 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 आप देख सकते हैं क्या क्या दिया मैंने। ओके, अब ये कैसा दिख रहा है, अब ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अब हम क्या करते हैं, इसके नेम्स को, इसके जो नेम है, जो डॉग है, इसको हम थोड़ा सही करते हैं और इसको लास्ट, ताकि ये लास्ट में आ जाए। तो उसके लिए हम क्या करना पड़ेगा, उसके लिए इसके हमको नेम को, कहाँ पे नेम लिखा है, नेम यहाँ पे लिखा है, इसे हमें कुछ क्लास ऐड कर दें, क्लास नेम, इसको क्या कर दूँ, नेम ही लिख देता हूँ। चलो आपने बोला मैंने लिख दिया। अब हम इसके डॉट नेम को करते हैं स्टाइल। इसके नेम को मैंने क्या कर दिया, फॉन्ट साइज दे दिया टू एम का, डिस्प्ले फ्लेक्स कर दिया और मैंने मार्जिन इस टाइप का रखा ताकि हमारा जो इमेज है वो लास्ट में चला जाए। ये देखिए, और ये भी ये कुछ अच्छा दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे, हमारा ये हो गया, ये इतना हो गया, ये हमारा हो गया टॉप का, ये आ गया। अब हम इमेज को सेट करते हैं इस टाइप में कुछ। इस टाइप में कुछ करने से पहले के लिए हम अब आते हैं अपने इमेज को स्टाइल करने। तो लिखेंगे हम डॉट कार्ड के इमेज को हम करेंगे रेंडर। अब इसको करते हैं स्टाइल। अब इसमें कुछ सी एस एस ऐड करते हैं। ये मैंने कर दिया, मार्जिन को दिया थर्टी पिक्सल। अब बॉर्डर रेडियस फिफ्टी परसेंट करने का मतलब वो सर्कल हो जाता है। उसके बॉर्डर को मैं सेवन पिक्सल सॉलिड को और वाइट कलर दे दिया। विड्थ को इतना करे, हाइट का इतना दे दिया। कैसा दिख रहा है? काफ़ी सही दिख रहा है, सेम दिख रहा है। अब इसमें हम इसके जो हमारा जो यहाँ पर हमने लिखा है बॉटम में वो कहीं छुप गया है, उसको पहले हम सही करते हैं। तो इसको हम बॉटम को डॉट बॉटम को हम करते हैं, क्या करते हैं स्टाइल। वो कहीं ऊपर छुप गया है इसके मार इसका ये तो बॉटम में लिखा था हमने, तो इसको हम थोड़ा मार्जिन टॉप लगा के इसको थोड़ा नीचे ले आते हैं ताकि टॉप से थोड़ा मार्जिन, ये देखिए यहाँ पर आ गया। क्लिक बाय ये काफ़ी सही है, लेकिन ये कुछ ऐसा दिख रहा है ना, कुछ सुंदर दिख रहा है, ये हमारा उतना सुंदर दिख नहीं रहा है, तो इसको हम और सुंदर बना देते हैं। सुंदर तो सबको लिखने का हक है, लिखने का नहीं दिखने का। तो यहाँ पर मैं क्लास ऐड करता हूँ इन्फो का, इन्फो नाम का मैंने क्लास ऐड कर देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पर भी मैं क्लास नेम ऐड करता हूँ, इसका नाम भी इन्फो रख देता हूँ ताकि मैं एक स्टाइलिंग से दोनों को, को स्टाइल कर सकूँ। डॉट इन्फो लगाता हूँ, सेव करता हूँ और इसमें मैं कुछ ऐड कर देता हूँ इन्फो। ओके, अब ये है, हम देखते हैं, अब ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, अब ये काफ़ी इस टाइप का लग रहा है। तो हमारा एक कार्ड तैयार हो गया। अब हम और भी चीज़ें इसमें बनाएंगे, लेकिन एक बात मैं बताऊं, अगर मैं इसमें जैसे हमने पिछली बार, अगर मैं इसमें एक और ऐड करूँ गैलरी, जैसे मैंने गैलरी ऐड किया, एक और ऐड करूँ, फिर इसमें ये सारी चीज़ें लिखूंगा, एक और ऐड करूँगा इसमें सारी चीज़ें लिखूंगा, काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो मैं क्या एक काम करता हूँ, मैं एक गैलरी नाम का एक मैं वही बना लेता हूँ, गैलरी डॉट एक कंपोनेंट ही बना लेता हूँ, गैलरी डॉट, इसमें सब मैं लिख दूंगा, यहाँ पर मैं वो कर लूँगा। तो सबसे पहले मैं क्या कर दूँ, ऐप डॉट जे एस में इसको पहले इंपोर्ट करता हूँ मैं गैलरी को, इंपोर्ट गैलरी, इसमें कर दूँ फ्रॉम गैलरी, ये मैंने कर दिया इंपोर्ट। यहाँ पे गैलरी में आके मैं एक एरे बनाता हूँ, क्या बनाता हूँ, जिसका नाम होगा गैलरी नाम का मैं एक एरे बनाता हूँ।
मल्टी डायरेक्शनल एरे। तो मैं ये काम करता हूँ, ठीक है। तो एरे को आपको पता ही है एरे कैसे होता है यूज, आई होप पता होगा आपको मल्टी डायरेक्शनल एरे कैसे काम करता है। तो मैं इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ एरे में। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो हमारा चीज़ें यहाँ पर लिखा है मैंने, ये चीज़ें इसको यहाँ से मैं करता हूँ, इसको नहीं, one second, app dot C S है ना, हाँ, इसको मैं यहाँ से करता हूँ। ये किसका है ये, हम्म, ये इमेज का है, okay one second, div close का यहाँ पे, ओके मैं समझ गया। मैं सिर्फ इसको हटाता हूँ, इसको मैं इसको करता हूँ कंट्रोल एक्स, फिर यहाँ पर आके अपने इसमें कंट्रोल we कर देता हूँ। और ये तो इस तरह का यूज़ नहीं होता, इसमें हमें ये लगाना पड़ेगा, यहाँ पर हमें ये लगाना पड़ेगा, यहाँ पर हमें ये लगाना पड़ेगा, यहाँ पर हमें ये लगाना पड़ेगा, फिर ये कॉमा, यहाँ पर भी कॉमा, यहाँ पर भी कॉमा, काफ़ी सही हो गया। अब नेक्स्ट यहाँ पर मैं कॉमा लगा के अब मैं यही चीज़ें चार बार पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल डी कंट्रोल डी, एक दो तीन चार हो गया। अब मैं इसको चेंज करता हूँ, डॉक से क्या कर दूँ, अब मैं डॉक से यहाँ पर चेंज करता हूँ, क्या लिख दूँ यहाँ पे, उसके लिए मैं यहाँ पे क्रोम में जाता हूँ और यहाँ पर मैं पिक्सम लिखता हूँ ताकि हमको आइडिया मिल सके हम क्या क्या लगाने वाले हैं। पिक्सम करता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं ग्रे स्केल का इमेज ले लूँगा, यहाँ पर लगा दूँगा एक, ओके। फिर यहाँ का मैं एक बार कोई रैंडम इमेज भी ये ले लूँगा, रैंडम इमेज लगा दूँगा यहाँ पर, फिर ये ब्लर इमेज जो है वो भी लगा दूँगा। तो इसको हम करते हैं, यहाँ पर लगाते हैं। तो ये मैंने लगा दिया, मैंने यहाँ पर ग्रे स्केल लगा दी, वहाँ से मैंने लिंक कॉपी कर लिया, सम रैंडम लिख के मैंने वो रैंडम इमेज का कॉपी कर लिया, और ब्लरी में हम, मैंने जो ब्लर इमेज था वो कॉपी कर लिया। ओके, अब हम इसको यहाँ पर कैसे करेंगे रेंडर, उसके लिए सिंपल हम यूज़ करेंगे, जैसे कि हम इमेज में image is equal to, okay, image is equal to हम सिंपल कैल करली ब्रेसेस में, एक सेकंड, करली ब्रेसेस में हम लिखेंगे गैलरी, और फर्स्ट हम इसके जीरो एलिमेंट डॉट, सबसे पहले इमेज था, सबसे पहले नेम था, सबसे पहले नेम था, तो यहाँ नेम लिख देते हैं हम, नेम डॉट कर देंगे हम, नेम कर देंगे। ओके, नेक्स्ट में क्या था, नेम के बाद, नेम के बाद था इमेज, फिर इसके आईएमजी को हम गैलरी के जीरोथ एलिमेंट, वो नहीं zeroth, zeroth element dot I M G. Okay, next क्या था, नेम हो गया, इमेज हो गया। अब क्लिक, क्लिक को हम gallery zeroth element dot click, फिर क्या था, camera, camera is equal to gallery zeroth element dot camera. यहाँ पर कैमरा कर दे, कैमरा नहीं, ये हो गया कैमरा। ओके, कंट्रोल एक्स काम कर रहा है, चेक कर ले हम, काम कर रहा है, बिल्कुल काम कर रहा है, क्यों नहीं काम करेगा भाई, मैंने लिखा है। अब हम क्या करेंगे, इसी टाइप के हम बहुत सारे गैलरी बना लेंगे। मैं करता हूँ कंट्रोल डी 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 एक zero one two three, okay zero एक दो तीन चार हो गया। ओके, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर रखेंगे सबको वन कर देंगे ताकि उसके बाद वाला जो एलिमेंट है वो रेंडर हो। तो मैं अल्ट दबा रहा हूँ, अल्ट की दबा के मैं मल्टी कर्सर का यूज़ कर सकता हूँ। दबाया, वन कर दिया। सिमिलरली इसमें भी इसको टू कर देंगे, टू कर दिया। सिमिलरली इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी ये थ्री कर दिया मैंने, सेव कर दिया। अब ये देखिए हमारा कितने अच्छे तरीके से ये हो गया, बिल्कुल ऐसे हो गया हमारा। ये थोड़ा बोल्ड नहीं किया मैंने, बट चलो उतना तो चलता है। ये बोल्ड नहीं, यहाँ पर जो है ना इतने कुछ वो लगा हुआ है, मतलब फॉन्ट। मैं भी फॉन्ट सैंस सेरिफ का नाम का बॉडी में फॉन्ट लगा देता हूँ। यहाँ पर आते हैं, कहाँ पे गया हमारा स्टाइल, यहाँ गया। इस बॉडी में हम, हम फॉन्ट ऐड कर देते हैं सैंस सेरिफ का, कर दिया। अब ये भी हमारा बिल्कुल ऐसे दिख रहा है, सेम, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, कोई अंतर नहीं। तो ये हमने props को और अच्छी तरीके से समझ लिया इसमें। ओके, अब हम एक काम और कर सकते हैं, पता है क्या, ये मैंने ये आप करिएगा अगर आपको पसंद आए। आप इसको भी ना एक अलग से फाइल बना के उसमें रख दीजिएगा और यहाँ पर आप रेंडर कर लीजिएगा उसको, ये भी काम करेगा तो और थोड़ा और अच्छा दिखेगा अगर आप चाहो तो इसको उसमें रख दीजिएगा आप। तो ये मैं तो अभी यहीं रख रहा हूँ, आपका मर्जी आप रख दीजिएगा, ताकि आप उसको अगर आप और साफ़ रखना चाहते हो तो आप कर सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही, हमने props के लिए थोड़ा प्रैक्टिस किया इस वीडियो में। आई होप आपको समझ में आया हो, नहीं समझ में आया तो इस वीडियो को फिर से देखिए, कोई भी डाउट हो तो कमेंट में लिखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऑल द वेरी बेस्ट, और सब्सक्राइब कर लेना।